पुस्तक का नाम गृहस्थ एक योग साधना, लेखक पंडित श्री राम शर्मा आचार्य जी। ऑडियो वन, गृहस्थ योग। योग का अर्थ है जोड़ना, मिलाना। मनुष्य की साधारण स्थिति ऐसी होती है जिसमें वह अपूर्ण होता है। इस अपूर्णता को मिटाने के लिए किसी दूसरी शक्ति के साथ अपने आप को जोड़कर अधिक शक्ति का संचय करता है। अपनी सामर्थ्य के बल से अपूर्णता को दूर कर पूर्णता की ओर तीव्र गति से बढ़ता जाता है। यही योग का उद्देश्य है। इस उद्देश्य की पूर्ति के लिए हठ योग, राजयोग, जप योग, लय योग, तंत्र योग, भक्ति योग, ज्ञान योग, कर्म योग, स्वर योग, ऋजि योग, महायोग, कुंडलनी योग, बुद्धि योग, समत्व योग, प्राण योग, ध्यान योग, सांख्य योग, जड़ योग, सूर्य योग, चंद्र योग, सहयोग, प्रणव योग, नित्य योग आदि चौरासी प्रसिद्ध योग और सात सौ अप्रसिद्ध योग हैं। इन विभिन्न योगों की कार्य प्रणाली, विधि व्यवस्था और साधना पद्धति एक दूसरे से बिल्कुल भिन्न है तो भी इन सबकी जड़ में एक ही तथ्य काम कर रहा है। माध्यम सबके अलग अलग है, पर उन सभी माध्यमों द्वारा एक ही तत्व ग्रहण किया जाता है। तुच्छता से महानता की ओर, अपूर्णता से पूर्णता की ओर, असत से सत की ओर, तप से प्रकाश की ओर, मृत्यु से अमृत की ओर जो प्रगति होती है उसका नाम योग है। अणु आत्मा को परम आत्मा बनाने का प्रयत्न ही योग है। यह प्रयत्न जिन जिन मार्गों से होता है उन्हें योग मार्ग कहते हैं। एक स्थान तक पहुँचने के लिए विभिन्न दिशाओं से विभिन्न मार्ग होते हैं। आत्मविस्तार के भी अनेक मार्ग हैं। इन मार्गों में स्थूल दृष्टि से भिन्नता होते हुए भी सूक्ष्म दृष्टि से पूर्ण रूपेण एकता है। जैसे भूख बुझाने के लिए कोई रोटी, कोई चावल, कोई दलिया, कोई मिठाई, कोई फल, कोई मांस खाता है। यह सब चीज़ें एक दूसरे से बिल्कुल पृथक प्रकार की हैं, तो भी इन सबसे भूख मिटाना यह एक उद्देश्यपूर्ण होता है। इसी प्रकार योग के नाना रूपों का एक ही प्रयोजन है, आत्मभाव को विस्तृत करना, तुच्छता को महानता के साथ बांध देना। अनेक प्रकार के योगों में गृहस्थ योग भी है। गंभीरता पूर्वक इसके ऊपर जितना ही विचार किया जाता है यह उतना ही अधिक महत्वपूर्ण, सर्वसुलभ तथा स्वल्प श्रम साध्य है। इतना होते हुए भी इससे प्राप्त होने वाली जो सिद्धि है वह अन्य किसी भी योग से कम नहीं होती है, वरन अधिक होती है। प्राचीन समय में अधिकांश ऋषि गृहस्थ थे। वशिष्ठ जी के सौ पुत्र थे। अत्रि जी की स्त्री अनुसुईया थी। गौतम की पत्नी अहिल्या थी। जमदग्नि के पुत्र परशुराम थे।
श्वेन की स्त्री सुकन्या थी। Yagyavalkya की दो स्त्री गार्गी और मैत्री थी। लोमेश के पुत्र श्रृंगी ऋषि थे। वृद्धावस्था में संन्यास ले लिया हो, यह बात दूसरी है, परंतु प्राचीन काल में जितने भी ऋषि हुए वे प्रायः सभी गृहस्थ रहे। गृहस्थ में ही उन्होंने तप किए हैं और ब्रह्म निर्वाण पाया है। योगीराज कृष्ण और योगेश्वर शंकर, इन दोनों को ही हम गृहस्थ के रूप में देखते हैं। आत्मोन्नति करने के लिए गृहस्थ धर्म एक प्राकृतिक, स्वाभाविक, आवश्यक और सर्वसुलभ योग है। जब तक लड़का अकेला रहता है, तब तक उसकी आत्म भावना का दायरा छोटा रहता है। वह अपने ही खाने, पहनने, पढ़ने, खेलने तथा प्रसन्न रहने की सोचता है। उसका कार्य क्षेत्र अपने आप तक सीमित रहता है। जब विवाह हो जाता है तो वह दायरा बढ़ता है। वह अपनी पत्नी की सुख सुविधाओं के बारे में सोचने लगता है। अपने सुख और मर्जी पर प्रतिबंध लगाकर पत्नी की आवश्यकताएँ पूरी करता, उसकी सेवा, सहायता और प्रसन्नता में अपनी शक्तियों को खर्च करता है। कहने का तात्पर्य यह है कि आत्मभाव की सीमा बढ़ती है। एक से बढ़कर दो तक आत्मीयता फैलती है। इसके बाद एक छोटे शिशु का जन्म होता है। इस बालक की सेवा, शुश्रूषा और पालन पोषण में निस्वार्थ भाव से इतना मनोयोग लगता है कि अपनी निजी सुख सुविधाओं का ध्यान मनुष्य भूल जाता है और बच्चे की सुविधा का ध्यान रखता है। इस प्रकार यह सीमा दो से बढ़कर तीन होती है। क्रमशः यह मर्यादा बढ़ती है। पिता कोई मधुर मिष्ठान लाता है तो उसे खुद नहीं खाता, वरन बच्चों को बांट देता है। खुद कठिनाई में रहकर भी बालकों की तंदुरुस्ती, शिक्षा और प्रसन्नता का ध्यान रखता है। दिन दिन खुदगर्जी के ऊपर अंकुश लगाता जाता है। आत्मसंयम सीखता जाता है और स्त्री, पुत्र संबंधी परिजन आदि में अपनी आत्मीयता बढ़ाता जाता है। क्रमशः आत्मोन्नति की ओर चलता जाता है। भगवान मनु का कथन है कि पुरुष, उसकी पत्नी और संतान मिलकर ही एक मनुष्य पूर्ण होता है। जब तक यह सब नहीं होता, तब तक वह अधकचरा, अधूरा और खंडित मनुष्य है। जैसे प्रवेशिका परीक्षा पास किए बिना कॉलेज में प्रवेश नहीं हो सकता, उसी प्रकार गृहस्थ की शिक्षा पाए बिना वानप्रस्थ संन्यास आदि में प्रवेश करना कठिन है। आत्मीयता का दायरा क्रमशः ही बढ़ता है। अकेले से पति पत्नी दो में, फिर बालक के साथ तीन में, संबंधियों में, पड़ोसियों में, गाँव, प्रांत, प्रदेश, राष्ट्र और विश्व में यह आत्मीयता क्रमशः बढ़ती जाती है। आगे चलकर सारी मनुष्य जाति में आत्मभाव फैलता है। फिर पशु पक्षियों में, कीट पतंगों में, जड़ चेतन में यह आत्मभाव विकसित हो जाता है। जो उन्नति एक से बढ़कर दो में, दो से तीन में हुई थी, वही उन्नति धीरे धीरे आगे बढ़ती जाती है और मनुष्य संपूर्ण चर अचर में आत्मसत्ता को ही समाया देखता है। उसे परमात्मा की दिव्य ज्योति सर्वत्र जगमगाती दिखती है। पत्नी तक अपने मन को जितने अंशों में फैलाया जाता है, उतने अंशों में अपनी खुदगर्जी पर संयम होता है। बाल बच्चों के होने पर यह आत्मसंयम और अधिक बढ़ता है। अंत में जीव पूर्णतः आत्मसंयमी हो जाता है। दूसरों के लिए अपने आप को भूलने का अभ्यास क्रमशः इतना अधिक तुष्ट हो जाता है कि अपना कुछ रहता ही नहीं, सब कुछ बिराना हो जाता है।
मेरा मुझको कुछ नहीं, जो कुछ है सो तोर की ध्वनि उसके अंदर से निकलने लगती है, खुद ही मिटती जाती है और खुदा मिलता जाता है। मैं का अंत होने से तू ही शेष रहता है। गृहस्थ योग की छोटी सी सर्वसुलभ साधना जब अपनी विकसित अवस्था तक पहुँचती है तो आत्मा परमात्मा बन जाती है। अपूर्णता से छुटकारा पाकर पूर्णता उपलब्ध करता है और योग का वास्तविक उद्देश्य पूरा होता है। दृष्टिकोण का परिवर्तन। आत्मीयता की उन्नति के लिए अभ्यास करने का सबसे अच्छा स्थान अपना घर है। नट अपने घर के आँगन में कला खेलना सीखता है। बालक अपने घर खड़ा होना और चलना फिरना सीखता है। योग की साधना भी घर से ही प्रारंभ होनी चाहिए। प्रेम, त्याग और सेवा का अभ्यास करने के लिए अपने घर का क्षेत्र सबसे अच्छा है। इन तत्वों का प्रकाश जिस स्थान पर पड़ता है वही चमकने लगता है। जब तक आत्मीयता के भावों की कमी रहती है तब तक औरों के प्रति दुर्भाव, घृणा, उपेक्षा के भाव रहते हैं। किंतु जब अपनेपन के विचार बढ़ते हैं तो हल्के दर्जे की चीज़ें भी बहुत सुंदर दिखाई पड़ने लगती है। माता अपने बच्चे के प्रति आत्मभाव रखती है, इसलिए यदि वह लाभदायक ना हो तो भी उसे भरपूर स्नेह करती है। पतिव्रता पत्नियों को अपने काले कलूटे और दुर्गणी पति भी इंद्र जैसे सुंदर और बृहस्पति जैसे गुणवान लगते हैं। दुनिया में सारे झगड़ों की जड़ यह है कि हम देते कम है और मांगते ज़्यादा हैं। हमें चाहिए कि दे बहुत और बदला बिल्कुल ना मांगे या बहुत कम पाने की आशा रखें। इस नीति को ग्रहण करते ही हमारे आसपास के सारे झगड़े मिट जाते हैं। आत्मीयता की महान साधना में प्रवृत्त होने वाले को अपना दृष्टिकोण देने का, त्याग और सेवा भावना का बनाना पड़ता है। आप प्रेम की उदार भावनाओं से अपने अंतःकरण को परिपूर्ण कर लीजिए और सगे संबंधियों के साथ त्याग एवं सेवा का व्यवहार करना आरंभ कर दीजिए। कुछ ही क्षणों के उपरांत एक चमत्कार हुआ दिखाई देने लगेगा। अपना छोटा सा परिवार जो शायद बहुत दिनों से कलह और क्लेशों का घर बना है, सुख शांति का स्वर्ग दिखने लगेगा। अपनी आत्मीयता के प्रेम भावनाएँ परिवार के आसपास के लोगों से टकराकर अपने पास वापस लौट आती हैं और वे आनंद की भीनी सुगंधित फुहार से छिड़क कर मुरझाए हुए अंतःकरण को हरा कर देती हैं। माली अपने ऊपर जिस बगीचे की ज़िम्मेदारी लेता है, उसे हरा भरा बनाने, सरसब्ज करने का जी जान से प्रयत्न करता है। यही दृष्टिकोण एक सदगृहस्थ का होना चाहिए। उसे अनुभव करना चाहिए कि परमात्मा ने इन थोड़े से पेड़ों को सींचने, खाद देने, संभालने और रखवाली करने का भार विशेष रूप से मुझे दिया है। यूँ तो समस्त समाज और समस्त जगत के प्रति हमारे बहुत से कर्तव्य है, किंतु इस छोटी सी बगीचे का भार तो विशेष रूप से अपने ऊपर रखा हुआ है। अपने परिवार के हर व्यक्ति को स्वस्थ रखने, शिक्षित बनाने, सद्गुणी, सदाचारी और चतुर बनाने की पूरी पूरी ज़िम्मेदारी अपने ऊपर समझते हुए उसे ईश्वर की आज्ञा का पालन मानते हुए अपना उत्तरदायित्व पूरा करने का प्रयत्न करना चाहिए। अपने परिवार के सदस्यों की सेवा भी पुण्य परमार्थ, लोक सेवा, ईश्वर पूजन से किसी प्रकार कम नहीं है। स्वार्थ और परमार्थ का मूल बीज अपने मनोभाव दृष्टिकोण के ऊपर निर्भर है। यदि पत्नी के प्रति उसे अपनी नौकरानी, दासी, संपत्ति, भोग सामग्री समझकर अपना मतलब गांठने, सेवाएँ लेने, शासन करने का भाव हो तो यह भाव ही स्वार्थ, नरक, कलह, भार, दुख की ओर ले जाने वाला है।
यदि उसे अपने उपवन का एक सुरम्य रसवृक्ष समझकर उसके प्रति सात्विक त्यागमय सेवा का पुनीत उदारतामय प्रेम का भाव हो, अपने स्वार्थ की अपेक्षा उसके स्वार्थ को महत्व देने का भाव हो तो यह भाव भी दाम्पत्य जीवन को, पत्नी सानिध्य को परमार्थ, स्वर्ग, स्नेह और आनंद का घर बना सकता है। देना कम और लेना ज़्यादा, यह नीति झगड़े की, पापी कटुता की, नरक की जड़ है। देना ज़्यादा और लेना कम से कम, यह नीति प्रेम, सहयोग, पुण्य और परमार्थ की जननी है। बदलना चाहने, स्वार्थ साधने, सेवा कराने की स्वार्थ दृष्टि से यदि पत्नी, पुत्र, पिता, माता, भाई, बुआ, बहन को देखा जाए तो यह सभी बड़े स्वार्थी, खुदगर्ज, बुरे, रूखे, उपेक्षा करने वाले उद्दंड दिखाई देंगे। उनमें एक से एक बड़ी बुराई दिखाई देगी और ऐसा लगेगा मानो गृहस्थी सारे दुखों, स्वार्थों और पापों का केंद्र है। कई व्यक्ति गृहस्थी पर ऐसा ही दोष लगाते हुए कुड़ते रहते हैं, खिन्न रहते हैं और घर छोड़कर भाग खड़े होते हैं। असल में यह दोष परिवार वालों का नहीं, वरन उनके अपने दृष्टिकोण का दोष है। पीला चश्मा पहनने वाले को हर वस्तु पीली ही दिखाई पड़ती है। प्रत्येक मनुष्य अपूर्ण है, वह अपूर्णता से पूर्णता की ओर यात्रा कर रहा है। ऐसी दशा में यह आशा नहीं रहनी चाहिए कि हमारे परिवार के सब सदस्य वर्ग के देवता हमारे पूर्ण आज्ञानुवर्ती होंगे। जीवन अपने साथ जन्म जन्मांतरों के संस्कारों को लाता है। यह संस्कार धीरे धीरे बड़े प्रयत्न पूर्वक बदले जाते हैं। एक दिन में उन सबका परिवर्तन नहीं हो सकता, इसलिए यह आशा रखना अनुचित है कि परिवार वाले पूर्णता हमारे आज्ञानुवर्ती ही होंगे। उनकी त्रुटियों को सुधारने में, उन्हें आगे बढ़ाने में, उन्हें सुखी बनाने में संतोष प्राप्त करने का अभ्यास डालना चाहिए। अपनी इच्छाओं की पूर्ति से सुखी होने की आशा करना इस संसार में एक असंभव मांग करना है। दूसरे लोग हमारे लिए यह करें, परिवार वाले हमसे इस प्रकार का व्यवहार करें, इस बात के ऊपर अपनी प्रसन्नता केंद्रित करना एक बड़ी भूल है। ऐसी भूल जो करते हैं उन्हें गृहस्थानंद से प्रायः पूर्णता वंचित रहना पड़ता है। स्मरण रखिए, गृहस्थ का पालन करना एक प्रकार के योग की साधना करना है। इसमें परमार्थ सेवा, प्रेम, सहायता, त्याग, उदारता और बदला पाने की इच्छा से विमुखता, यही दृष्टिकोण प्रधान है। जो इसको धारण किए हुए वही ब्राह्मी स्थिति में है। वह घर में रहते हुए भी संन्यासी है। यह सोचना ठीक नहीं कि गृहस्थ आश्रम में बंधने से आध्यात्मिक उन्नति नहीं हो सकती। आत्मा को ऊंचा उठाकर परमात्मा तक ले जाना, यह पुनीत आत्मिक साधना अंतःकरण की भीतरी स्थिति से संबंध रखती है। बाहर जीवन से इसका कुछ संबंध नहीं। जिस प्रकार ब्रह्मचारी, वानप्रस्थ या संन्यासी आत्म साधना द्वारा जीवन लक्ष्य को प्राप्त कर सकता है, वैसे ही गृहस्थ भी कर सकता है। सदा सनातन काल से ऐसा होता आया है। अध्यात्म के साधकों में से गृहस्थों को ही हम अधिक देखते हैं। प्राचीन काल के ऋषिगण आज के गैर जिम्मेदार बाबाजियों से सर्वथा भिन्न थे। घनी बस्तियां न बसाकर स्वच्छ वायु में दूर दूर घर बनाना, पक्के मकान न बनाकर छोटी झोपड़ियों में रहना, वस्त्रों से लदी न रहकर शरीर को खुला रखना, आदि उस समय की साधारण प्रथाएँ थी। उस समय के राजाओं तथा देवताओं के जो चित्र मिलते, उनमें वे सभी कटी वस्त्र के अतिरिक्त और कोई कपड़ा पहने नहीं दिखते। यह उस समय की परिपाटी थी। आज इस वेशभूषा की नकल करके लोग अपने को साधु मान लेते हैं। यह पहनावा, उड़ान, उड़ाव, रहन सहन उस समय सर्वसाधारण का था।